जोस्तों, यह बन रही है गोबी की सबजी, और आज हम बनाएंगे गोबी टमाटर, आलू गोबी आ टमाकर की सबजी यह देखिए कटिंग की जा रही है टिंकू क्या कर रहा है? चाय पी दम चायु पी रहे हो? सिदा बैटो पहले, गिता नजले गित रहे है ये दो बच्चे लोग, जो कि ये भी चाई पीते हैं, मैंने बार-बार समझाया है, इनको दूद पिया करो, तिंको दूद पीता है और चाई पीता है तूद दूद ही तो ही, अरे या, उचे तो चाई जैसी लग रही है, दूद है, पक्का, गिता अजली क्या पी रही है, ग ऐसा थोड़ी होता है कभी बड़े हो जाते हो, कभी चोटे होbla जाते हो एसा भी तो हता है, कभी खुशी, कभी गब्या, कभी बड़े, कभी चोटे अच्या ऐसा भी होता है क्या बड़े बड़े भी नहीं हुए अभी तो बोल रहे थे हम बच्चे हैं अच्छा नोलेज बड़ा है या दोस्तों देखिए गिता अंजली अपने आपके कॉन्फिडेंस के ओपर बता रही है कि हम नोलेज के मामले में सबसे आ गए है और ये व्लोग मैं अपनी रसोई से बना रहा हूँ अखली रसोई जहां पर हम चूला जलाते है ये चूला और इस डेक्ची में दूदगरम हो रहा गी बैसका दूदग और ये चूला जल रहा है इधर सब्जी की कटिंग की जा रही है आज गोबी की सब्जी बनेगी ए टिंकू और गितान जली चाई पी रहा ये बन गई गो और आपको हम खाएंगे यह और राय साम का खाना लाज जवाब वाह क्या गजब का स्वाल है दोस्तों बाज़े की रोटी हम राजस्तान भी बहुत जादा पसंद करते हैं और बाज़े की रोटी घे में चुपड कर और सब्जी के साथ लाजवाब बीच पीच में बुड़ वाह बस हलो वे टिंकू क्या कर रहे है वीडियो बना रहा हूं यहार है संबत कर हाई दोस्तों यह कुलाना कर दोस्तों यहार ही बना आज़ाए जो पूरा अडूकीर थार है यारी जाए अच्छी हालो, हाई दोस्तो! ते अलगे लिया तो सौर्ण अच्छ सौर्ण सौर्ण अच्छ जो है दोस्तो ए अर्लो टिम्कू क्या गर रहे है दुट्ट्ट्टेक्यो दूख वुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्स हलो गुड़ मॉनिंग दोस्तों आज हम एक ऐसे मंदिर में आए हुए हैं जहां पर पहुत प्राचीन मंदिर इस्तित है और गेह गुठा के अंदर ये मंदिर ये देखिए मैं मंदिर के अंदर हूँ और यहां देख सकते हैं मंदिर में नीचे जाना पड़ता है काफी लगवान के सुबह सुबह दर्शन करना पॉस्तों माना जाता है और ऐसा कहते हैं कि सिवजी की लगातार सेवा करने पर मन चाहा फल तुरंत मिलता है और मन को सांती मिलती है और मौक्स प्राप्त होती है दोस्तों आप भी अगर राजपास बहुत से मंदिरों में गूम चुके हैं तो इन अरावली की वादियों के पास छोटे से इस मंदिर में आप एक बार सेवा करके देखिए ये भगवान भोले को समर्पित मंदिर और सधिय पुराना मंदिर है संतों मुझे याद नहीं लेकिन बहुत प्राचीन मंदिर है इस सिवजी की जो सच्चे मन से प्रातना करता है और सेवा करता है उसको वास्तों में भगवान दर्शन देते हैं और यहां देखिए बुड़े बाबा बहुआन को जल चड़ा रहे हैं मंदिर में किस प्रकार पूजा कर रहे हैं यहां भगवान स्वान कर देखिए जजे सियारम जजे सियारम सितारम सितार मताजी की जाज़ इन यापारवती मेज़ इन जी जाज़ मताजी के जल चड़ाना बहुत ही लाप्रत होता है और यहां पर सिवजी के इसमान के बाद चंदन से भगवान संकर के तिलक चापे किये जाएंगे और यह चंदन कुश्बुदार चंदन जो कि देख सकते हैं आप हमारे यह बाबा बगवान की सेवा पुजा में हमेशा तत पर रहते हैं और बहुत दिनों से बगवान की सेवा करते हुए आ रहे हैं लगातार सेवा कर रहे हैं आस्तरक को पाधर रगवान की जाओ ओ अम्धियर वद्न ऒगवान की जाओ यह देकिए बाग्वान सिब्की जे ओम नमस्तिवाई ओम नमस्तिवाई ओम नमस्तिवाई गुले नाति जे ओम मेरे प्रभू मेरे प्रमातमान कार बाग्वान हम नाट्पित ओम नमस्तिवाई ओम जाः प्रमातम सिफजब ओम नमस्तिवाई ऐसका थो यकित्वाई एकर लाग्वषण और आज मकर सक्रांती का जैस्ट पहले वाला दिन और यह देखिए बच्चे लोग पतंग उड़ा रहे हैं अब है तिंकुराम क्या गर रहे हैं पतंग उड़ा रहे हो तु तो बेटा है भी कहां उड़ा रहे हैं पतंग अच्छ भई यह उड़ा रहे है देखे दोस्तों पतंग अभी दिखाई नहीं दे रही है दुन दो रही है अब आपको दिख रही होगी तो हमारे यहां पर मकर सक्रांती के दिन पतंग उड़ा जाती है और आपके क्या होता है यह भी हमें कमेंट्स करके बताए कि आप लोग मकर सक्रांती के परोपर क्या करते हो हां गितांजली क्या लेकिया है इसमें चाई डालो ना तो कप में हेलो दोस्तों यह है गितांजली और यह डाल रहे हमारे लिए चाई चाई दोस्तों आपको भी अगर चाई पीना हो चाई पीना हो तो आ सकते हो यह देख सकते हैं वाह ला जवाब चाई स्वाद और कुस्बुतो पूछो इमतो बैंस के दूद की चाई और वाह आनंदी कुछ और है आत की बनाईवी कितांजले की बनाईवी चाई अज़ता उपाई पूछा क्या स्वाद कि अन्दो अदरो है बनाईवी चान टाई शe में ऑनाईवी कि यहित है जो अपनाई पूर्ण